नमस्कार, मैं doctor Alka Rai, deputy librarian, doctor B R विश्वविद्यालय दिल्ली, आपका एनआईएस के senior secondary school programme library and information science के आज के सत्र में स्वागत करती हूँ। जो आज का हमारा सत्र है वह रेफरेंस सोर्सेज यानी संदर्भ स्रोत पर आधारित है। पिछले दो भाग में हमने पढ़ा कि संदर्भ स्रोत क्या होते हैं, उनको कैसे उनको हम विभाजित करते हैं, कितने प्रकार के संदर्भ स्रोत होते हैं, उनके क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। तो हमने भाग एक में हमने पढ़ा कि डिक्शनरी क्या होती है, कितने प्रकार की डिक्शनरी होती है, कैसे उनका विभाजन किया जाता है। दूसरे भाग में हमने पढ़ा विश्वकोश के बारे में कि विश्वकोश क्या है, उनका विभाजन, उनके क्या गुण होते हैं, मैनुअल्स या उनके बारे में पढ़ा, पंचांग के बारे में हमने पढ़ा, ईयर बुक के बारे में पढ़ा और अब इस सत्र में हम लोग मैनुअल के बारे में पढ़ेंगे। तो मैनुअल जिसको कि हम लोग निर्देश पुस्तिका कहते हैं, निर्देश पुस्तिका यानी कि डायरेक्शन, एक तरह से आपको मार्गदर्शिका जिसका मैनुअल। और मैनुअल शब्द की जो अगर उत्पत्ति की बात करें तो वह लैटिन भाषा के शब्द मैनुअल्स से हुई, जिसका अर्थ है मार्गदर्शिका पुस्तक, अ गाइड बुक। तो निर्देश पुस्तिका मूल रूप से एक एक करके निर्देश इंस्ट्रक्शन प्रदान करती है कि किसी कार्य को कैसे किया जाए या किसी मशीन को कैसे चलाया जाए। उदाहरण के लिए अगर आप देखेंगे कि आप कोई भी सामान हम लोग अगर मंगाते हैं, चाहे वो टीवी हो, चाहे फ्रिज हो या कुकर हो या मोबाइल फ़ोन हो, कोई भी आप सामान अगर हम मंगवाते हैं, खरीदते हैं, तो उसमें एक निर्देश पुस्तिका यानी मैनुअल भी होता है, जिसमें कि उस सामान से संबंधित सारी इंस्ट्रक्शन होते हैं कि उसको कैसे इंस्टॉल करना है, उसको कैसे इस्तेमाल करना है, अगर इसको ऐसे करेंगे तो क्या दिक्कत हो सकती है, उस अगर उसको कैसे, अगर कोई जैसे मोबाइल है या फ्रिज है, उसमें कैसे हम इलेक्ट्रिसिटी सेव कर सकते हैं, इस तरह का सारा इंस्ट्रक्शन आपको इस निर्देश पुस्तिका में मिलते हैं। ऐसे ही ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे अगर हम बात करें, जैसे मान लीजिए अगर किसी लाइब्रेरी में, तो लाइब्रेरी का भी अपना एक मैनुअल होता है, जिसमें मैं उस मैनुअल में पूरी डिटेल में इंफॉर्मेशन जानकारी होती है कि लाइब्रेरी के क्या नियम हैं, क्या कायदे हैं, क्या कानून हैं, और लाइब्रेरी का कोई भी उपभोक्ता है वो कैसे इस्तेमाल करे, अगर कोई जो प्रोडक्ट है वो कितने दिन तक रख सकता है, कैसे करेगा, क्या फ़ाइन है, कितना टाइमिंग है, और जो भी लाइब्रेरी में अगर कैटलॉगिंग हो रही है, पूरा जो लाइब्रेरी से संबंधित जितना भी डे टू डे का कार्यकलाप होता है उसको हम मैनुअल में रखते हैं ताकि कोई भी एक ये रेफरेंस, रेडी रेफरेंस मटेरियल है कि अगर किसी को जानना है कि हमारे लाइब्रेरी में किस तरह से काम होता है, किस तरह से इंफॉर्मेशन शेयर की जाती है या किसी एज ए यूज़र अगर कोई आता है तो उसके लिए क्या हमारी पॉलिसी है, तो सारी इंफॉर्मेशन उस लाइब्रेरी मैनुअल से उसको मिल जाएगी। दूसरा एक कैटेगरी है संदर्भ स्रोत का निर्देशिका, जिसको डायरेक्टरी कहते हैं। अब डायरेक्टरी में बेसिकली जो निर्देशिका है इसमें लोगों व संगठनों के नामों व पतों की सूची होती है। निर्देशिकाओं को प्रायः दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। एक होती है सामान्य निर्देशिकाएं यानी जनरल डायरेक्टरीज, दूसरी होती है विशिष्ट निर्देशिकाएं जिनको स्पेशल डायरेक्टरीज कहते हैं। अगर आप पहले जो एमटीएनएल में जिन जो लोग एमटीएनएल से लैंडलाइन कलेक्शन कनेक्शन करवाते थे अपने घरों में, तो उसमें एक एमटीएनएल की तरफ से एक निर्देशिका यानी डायरेक्टरी भी आती थी, जिसमें कि जितने भी अगर दिल्ली शहर में मैंने अपने घर में एमटीएनएल का कनेक्शन लिया तो मेरे घर पे एमटीएनएल की तरफ से एक डायरेक्टरी भी आती थी, जिसमें कि पूरे दिल्ली में जिन जिन लोगों के पास एमटीएनएल का कनेक्शन है उनका पूरा नाम, फ़ोन नंबर ये सब होता था। तो और उसके साथ ही एक येलो पेजेस भी आते थे डायरेक्टरी, जिसमें कि सारे बिजनेस से संबंधित लोगों के पास अगर उस एमटीएनएल का कनेक्शन है उनके फ़ोन और उनका नंबर वो सारा उसमें होता था। विशिष्ट निर्देशिकाएं जो होती हैं वो स्पेशल डायरेक्टरी जिनको बोलते हैं। तो अगर विशिष्ट निर्देशिकाओं की बात करें तो इनको आगे फिर से उनको तीन भागों में बांटा जा सकता है। एक होता है शैक्षणिक एवं अनुसंधान संस्थाओं की निर्देशिकाएं, जिनको कहा जाता है directories of academic and research institutions. तो जैसा कि आप नाम से समझ सकते हैं कि इसमें उन सारे, ये डायरेक्टरी जो होती है या जो ये निर्देशिका है, इसमें आपको सारे जितने भी शैक्षणिक संस्थान हैं उनके डिटेल, उनका नाम, उनका फ़ोन नंबर, उनका एड्रेस आपको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में मिलेगा और रिसर्च इंस्टीट्यूशंस हैं जितने भी उनका भी। ऐसे ही व्यावसायिक निर्देशिकाएं होती हैं जिनको कि प्रोफेशनल डायरेक्टरीज करते हैं। इस निर्देशिका में आपको जितने भी ऑर्गेनाइजेशन हैं, जितने भी बिजनेस हाउसेज हैं, जितने भी जहाँ पे कि लोग नौकरियों के लिए अप्लाई कर सकते हैं, नौकरी के लिए या एम्प्लॉयमेंट के लिए, तो उसकी पूरा डिटेल, नाम, पता, एड्रेस और फ़ोन नंबर के साथ उसकी डायरेक्टरीज होती है। ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे भी जैसे डायरेक्टरी होती है कि जिसमें कि आप किसी भी एनआईओएस का अगर उदाहरण लिया जाए तो एनआईओएस में का अगर आप डायरेक्टरी देखेंगे तो उसमें उनके chairperson, director, deputy director, assistant director, जितनी भी पोजीशन पे लोग हैं उनका नाम, किस पोजीशन पे हैं, उनका फ़ोन नंबर और ईमेल आपको उनकी डायरेक्टरी में मिलेगी। जैसा कि जो ये संदर्भ स्रोत होते हैं वो रेडी रेफरेंस यानी त्वरित इंफॉर्मेशन के लिए होते हैं, तो इसलिए इस तरह के जो डॉक्यूमेंट्स हैं बनाए जाते हैं कि अगर आपको किसी को कांटेक्ट करना है एनआईएस के किसी असिस्टेंट डायरेक्टर को, मान लीजिए वो लाइब्रेरी के क्षेत्र में है, तो उनका नंबर आपको कैसे मिलेगा, तो आप एनआईएस की डायरेक्टरी को रेफ़र कर सकते हैं।
ऐसे ही व्यापारिक व औद्योगिक निर्देशिकाएँ, जिनको ट्रेड एंड बिजनेस डायरेक्टरीज कहते हैं, तो इसमें आपको इंडस्ट्री, फैक्ट्री जिससे संबंधित सारी जानकारियाँ कि किस शहर में कौन सी फैक्ट्री कितना है, कौन सा इंडस्ट्री है, उससे रिलेटेड उसकी संबंधित जानकारी, उसका फ़ोन नंबर, उसका ईमेल अगर आपको कोई ज़रूरत है तो आप जिससे कि कांटेक्ट किया जा सकता है। इनका डायरेक्टरीज का अगर देखें तो दुनिया का सबसे famous the Europa world of learning twelve 2012 का ये उदाहरण है। तो ये 1947 में पब्लिश होना शुरू हुआ था और ये बहुत दुनिया का सबसे रिनाउंड पब्लिकेशन माना जाता है, जिसमें कि पूरे विश्व के चालीस हज़ार से ज़्यादा हायर एजुकेशन के जो इंस्टीट्यूट्स हैं, जो हैं, उनसे संबंधित जानकारी आपको इस world of Europa world of learning में मिलेगी, जिसमें कि ये यह भी बताते हैं कि उन संस्थाओं में कौन से लोग हैं जो पढ़ा रहे हैं, उनका भी ब्रीफ प्रोफाइल, उनके बारे में, टीचर्स के बारे में भी आपको जानकारी मिल सकती है। दूसरा जो कैटेगरी है यूनिवर्सिटीज़ हैंडबुक। तो यूनिवर्सिटीज़ हैंडबुक जो है वो एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटी का होता है, जिसमें कि आपको भारत में जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, चाहे टेक्निकल यूनिवर्सिटी हैं, स्टेट यूनिवर्सिटी हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं, डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी हैं, उनसे संबंधित जानकारी, उनके क्या कोर्सेज हैं, उनके यहाँ क्या कौन सी फैकल्टी है और कहाँ पे है उनका एड्रेस, और सारा कुछ आपको इस रेफरेंस सोर्स से मिल सकता है। सूचना स्रोत का एक और इम्पॉर्टेंट प्रकार है ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सोर्स, जिसको कहते हैं। जैसा कि नाम से ही आपको पता चल रहा है कि भौगोलिक सूचना स्रोत, यानी कि जिसमें कि मानचित्र, भूचित्रावली यानी एटलस, ग्लोब, गैजेटियर और गाइड बुक्स शामिल होती हैं। इस जो स्रोत है, जो ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सोर्सेज है, इसके सहायता से आपको किसी स्थान, वहाँ के लोगों, नदियों, पर्वतों, जंगलों, झीलों आदि के बारे में सूचना प्रदान करते हैं। उदाहरण के तौर पे अगर मैं, हम मान लीजिए कि आप अपने पड़ोसी किसी देश यानी श्रीलंका के बारे में आपको कोई जानकारी प्राप्त करनी है कि वहाँ पे क्या भौगोलिक क्षेत्रफल है उसका, उस देश का, वहाँ पे कितना एरिया है जिस पे कि केवल जल है, कितना एरिया है जिस पे जंगल है, कितना एरिया है जहाँ पे पर्वत हैं, तो इस तरह की सारी इंफॉर्मेशन जो आपको भौगोलिक इंफॉर्मेशन आपको इन भौगोलिक सूचना स्रोत के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। इसका उदाहरण है जैसे atlas of the world, the Cambridge concise atlas of the world, एक एक इम्पॉर्टेंट रेफरेंस सोर्स है ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन के लिए, जिसमें कि पूरी दुनिया के हर देश के बारे में आपको जानकारी मिल सकती है कि अगर उस तरह के एटलस हैं इसमें, जिसमें कि आपको ये उसको देख के आपको ये पता चलेगा कि भारत में अगर इतना एरिया है जिसमें कि जल है, इतना एरिया है जहाँ पे आ, कुछ क्षेत्र हैं जहाँ पे केवल जंगल है या आ, पठार है, या जो भी आपको जिस तरह की भी इंफॉर्मेशन चाहिए कि इस कितना भारत का पूरा क्षेत्रफल कितना है, कितना क्षेत्रफल है जिस पे सिर्फ पानी है और कितना क्षेत्रफल है जिस पे जंगल है। तो इस तरह का आपको सारी इन्फॉर्मेशन जो है इस एटलस ऑफ द वर्ल्ड से मिल सकती है। ऐसे ही मरियम वेबस्टर जियोग्राफिकल डिक्शनरी है, जिसमें कि आपको उसके शब्दों का जो जियोग्राफिकल टर्म्स है, जो उनकी डिक्शनरी है, जिसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और बायोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सोर्स है, जीवन चरित सूचना स्रोत। जीवन चरित्र सूचना स्रोत जो है ऐसे प्रकाशन हैं जिसमें विश्व नेताओं, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में उच्च पद पर आसीन लोगों, खेल, संगीत, नृत्य, अभिनय, कला एवं अन्य व्यावसायिक क्षेत्रों की तरफ विज्ञान व प्रौद्योगिकी शिक्षा में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले लोगों की जीवनियाँ प्रस्तुत हैं। जैसा कि बायोग्राफिकल जीवन चरित्र, यानी कि जैसे इसका जो इंफॉर्मेशन सोर्स है कि आप जैसे यूएन में, वर्ल्ड आईएलओ में या WHO में या जिस तरह की अंतर्राष्ट्रीय जो संस्थाएं हैं उनमें कौन-कौन से लोग किस पदों पे हैं, उनका डिटेल, उनका प्रोफाइल आपको इसके माध्यम से मिल सकता है। ऐसे ही अगर मान लीजिए आपको खेल की दुनिया में देखें, जैसे क्रिकेट है, भारत में बहुत प्रसिद्ध है, तो अगर मुझे पुराने अपने किसी खिलाड़ी का, कपिल देव का अगर मुझे प्रोफाइल देखना है तो मैं ये बायोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सोर्स का सहायता लूँगी। ऐसे ही सचिन तेंदुलकर का है, चाहे संगीत में अगर लता मंगेशकर के बारे में आपको कुछ जानकारी प्राप्त करनी है कि उनका कैसा प्रोफाइल है, क्या उनके बारे में कोई आपको रोचक जानकारी प्राप्त करनी है, तो आप इस संदर्भ स्रोत की मदद ले सकते हैं। तो ऐसे ही अगर व्यावसायिक क्षेत्र की बात करें तो उसमें अगर जे आर डी टाटा है, चाहे बिरला है, इनके बारे में आपको कुछ पता करना है अगर इंडियन भारतीय संदर्भ में, तो आपको उनसे सारी इंफॉर्मेशन वहाँ से मिल सकती हैं। वैसे ही इंजीनियरिंग में, मेडिकल के फील्ड में जिसने भी उत्कृष्ट कार्य किया है उन सारे लोगों की जीवनियाँ इस बायोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सोर्स में मिलती है। इनके जो एग्जाम्पल्स हैं तो who is who in the world 2013, तो यह एक इंटरनेशनल पब्लिकेशन है जो who is who in the world. तो इसमें पूरी दुनिया में के लोगों के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन, जानकारी मिल सकती है, उनका ब्रीफ प्रोफाइल आपको मिल सकता है। वैसे ही इंडियाज़ हुज़ हू, तो इसमें इंडिया हुज़ हू में आपको आपके भारत के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और जितने भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, मिनिस्ट्री है, उसमें जो लोग हैं, और उतना ही नहीं आपको भारत के अलग-अलग प्रदेशों में जो मुख्यमंत्री हैं, उनका जो मंत्रिमंडल है, जितने एमएलए, एमएलसी, सबकी इंफॉर्मेशन आपको इस संदर्भ स्रोत के माध्यम से मिल जाएगी। और ये ऑनलाइन है, जैसे इंडियाज़ हुज़ हू जो आप भारत सरकार की वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको मिल जाएगा। वहाँ पे आपको सारी डिटेल भारत से संबंधित अगर कोई जानकारी चाहिए तो आपको इस संदर्भ स्रोत के थ्रू ऑनलाइन भी मिल जाएगा। धन्यवाद।